हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है यहाँ पे टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड की तरफ से। ये बम्पर भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है, जहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपके पास यहाँ पे एक्सपीरियंस है मिनिमम एक साल का तो भी आप एलिजिबल है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। दोनों के लिए अलग-अलग वैकेंसी देखने को मिलेगी। फ्रेशर के लिए अलग वैकेंसी रहेगी और एक्सपीरियंस वालों के लिए अलग वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है। परमानेंट जॉब रहेगा, मतलब कि कंपनी के अंदर आप ऑन रोल के बेस पे काम करेंगे, जहां पे आपका सैलरी बहुत ही तगड़ा देखने को मिलेगा। अगर ऑन एवरेज सैलरी के बारे में बात की जाए तो स्टार्टिंग सैलरी आपका जो रहेगा यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार रुपये से लेके लगभग अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ तक आपका सैलरी यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि डिपेंड करता है कि आपका इंटरव्यू यहाँ पे कैसा जाने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे बात की जाए कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, जॉब लोकेशन क्या रहेगा एंड यहाँ पे आपको कैसे अप्लाई करना है, सारा डिटेल में बताऊंगा। बस आपको वीडियो को ध्यानपूर्वक अच्छे से देख लेना है। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर देना, हमारा भी मोटिवेशन बना रहता है यार ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे पोजीशन के बारे में। तो अलग-अलग टाइप की पोजीशन देखने को मिल जाती है, जैसे कि आपको जूनियर इंजीनियर का पोजीशन आपको देखने को मिलेगा, साथ ही साथ यहाँ पे सीनियर इंजीनियर का पोजीशन देखने को मिल जाता है, सुपरवाइज़र का पोजीशन देखने को मिल जाता है, साइट इंजीनियर का पोजीशन आपको देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे सेफ्टी डिपार्टमेंट में बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकाली गई है, जो कि रहेगा सेफ्टी इंचार्ज का, सेफ्टी इंजीनियर का और सेफ्टी ऑफिसर का। तो ये तीन पोजीशन आपको देखने को मिलेगी और सेफ्टी डिपार्टमेंट में कोई भी अप्लाई कर सकता है। अगर आप यहाँ पे किसी भी ब्रांच से डिप्लोमा किए हो या फिर बी बी टेक कर रखे हो, बिल्कुल आप एलिजिबल हैं, इसको अप्लाई कर सकते हैं। और भी अदर वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है तीन साल का, आप एलिजिबल है, या फिर अगर आप दो हज़ार तेईस में पास आउट होने वाले हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। लगभग सारी ब्रांचेज आपको देखने को मिल जाती है। और अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है चार साल का, तो भी आप एलिजिबल है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। लगभग सारी ब्रांचेज आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगी। तो चलिए बात कर लेते हैं अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर देना। टारगेट जो हम रख रहे हैं इस वीडियो के लाइक का, वो आपका रहेगा नौ सौ प्लस आपको लाइक करवाने हैं। अपने दोस्तों के अंदर भी वीडियो को शेयर कर देना ताकि वो सभी लोग भी इसके लिए अप्लाई कर सके। और एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि जो आप ये वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन कमेंट करके बता देना कि आपने क्या कर रखा है और अभी आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी के कमेंट में पढ़ता हूं और आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर भी वही जॉब अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा जो कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे। और जब तक कमेंट करोगे नहीं तब तक मुझे पता नहीं चलेगा, इसीलिए कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए।
और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो मैं आपको लेके चलता हूँ इनके ऑफिशियली लिंक्डइन पेज पे, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्टली ये टैब ओपन हो जाएगा, जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे जो आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा, टाटा प्रोजेक्ट की तरफ से वैकेंसी निकाला गया है। दो दिन पहले ही Job vacancy यहाँ पे पोस्ट आउट किया गया है। साथ ही साथ आप इनके फॉलोअर देख सकते हैं, ये ऑफिशियली लिंक्डइन पेज के थ्रू यहाँ पे इन्होंने Job vacancy अपडेट किया है और यहाँ पे हायरिंग चल रहा है टाटा प्रोजेक्ट के अंदर। स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये जो कंपनी है ये काम करती है यहाँ पे ऑयल एंड गैस सेक्टर के अंदर, हाइड्रोकार्बन सेक्टर के अंदर ये काम करती है। साथ ही साथ यहाँ पे जो आपको प्रोजेक्ट देखने को मिलेंगे वो देखने को मिलेंगे यहाँ पे बड़ोदरा गुजरात के अंदर और बाड़मेर राजस्थान के अंदर इनके ऑयल एंड गैस सेक्टर के प्रोजेक्ट अभी स्टार्ट हुए हैं। उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे बम्पर भर्ती का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी पोजीशन आपको देखने को मिल जाएगी। देखिए यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि पाइपिंग इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिलेगा। बेसिकली डिपार्टमेंट आपका रहेगा इरेक्शन और फैब्रिकेशन का डिपार्टमेंट रहेगा। स्ट्रक्चरल इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिल जाता है इरेक्शन डिपार्टमेंट के अंदर और फैब्रिकेशन के अंदर। क्वालिटी इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिल जाता है इक्विपमेंट डिपार्टमेंट के अंदर। क्वालिटी एनालिस्ट और क्वालिटी कंट्रोल का वैकेंसी देखने को मिल जाता है, उसका डिपार्टमेंट आपका रहेगा एनडीटी का। साथ ही साथ इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिल जाता है एंड यहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिल जाता है। सेफ्टी इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिलेगा और सुपरवाइजर का वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे कंस्ट्रक्शन प्लानिंग का वैकेंसी देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे जो सेफ्टी इंजीनियर है और सेफ्टी सुपरवाइजर है उसके लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा कर रखा है डेफिनेटली आप एलिजिबल हैं, और वहीं अगर आपने चार साल का बी बी टेक कर रखा है तो आप सेफ्टी इंजीनियर की पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कंस्ट्रक्शन प्लानिंग के लिए कौन एलिजिबल रहेगा? अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है सिविल के अंदर या फिर सिविल से रिलेटेड किसी ब्रांच के अंदर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आपने बी बी टेक कर रखा है तो भी एलिजिबल रहेंगे। इलेक्ट्रिकल के अंदर इलेक्ट्रिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपने इलेक्ट्रिकल ब्रांच में डिप्लोमा किया है, बी बी टेक किया है, या फिर इलेक्ट्रिकल से रिलेवेंट किसी ब्रांच में डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है, इसको अप्लाई कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा सी एस I T वाले यहाँ पे एलिजिबल नहीं रहेंगे। साथ ही साथ इंस्ट्रूमेंटेशन वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है इंस्ट्रूमेंटेशन से इसको अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिटी एनालिस्ट और क्वालिटी कंट्रोल के अंदर सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा और बी बी टेक का रखा है एलिजिबल रहेंगे। क्वालिटी इंजीनियर के अंदर अगर आपने सिविल, मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है और इनसे रिलेवेंट किसी भी ब्रांच में कर रखा है अप्लाई कर सकते हैं। स्ट्रक्चरल इंजीनियर के अंदर अगर आपने सिविल से या फिर सिविल से रिलेटेड किसी भी ब्रांच में डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। पाइपिंग के अंदर मैकेनिकल वाले एलिजिबल रहेंगे, जिन्होंने मैकेनिकल से डिप्लोमा बी बी टेक किया है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कीजिए यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है। देखिए यहाँ पे इन्होंने अपना मेल आईडी जो दे रखा है उस पर आपको अपने रिज्यूम को डायरेक्टली ईमेल कर देना है और इसी ईमेल को मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। मैं आपको ईमेल कैसे करना है उस तरीके के बारे में बताऊंगा और कवर लेटर के साथ आपको यहाँ पे ईमेल करना पड़ेगा, ऐसे ही ईमेल नहीं कर देना है। कवर लेटर यहाँ पे अटैच करना है अच्छे से, उसके बाद आपको ईमेल करना है। तो चलते हैं हम पहले टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ पे मैं आपको बता बताता हूँ कि कवर लेटर कहाँ मिलेगा। Then फिर हम उस कवर लेटर को कॉपी करेंगे, थोड़ा सा एडिट करेंगे, उसके बाद मैं आपको मेल करने का पूरा तरीका बता दूंगा। और टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा जो कि आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो आपके सामने ऐसा टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, टॉप पे आपको एक मैसेज दिखेगा, पिन मैसेज। तो आपको इस पिन मैसेज पे करना है क्लिक। जैसे आप इस पर एक दो बार क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये मैसेज आ जाएगा, कवरिंग लेटर फॉर फ्रेशर, ये मैसेज आपके सामने देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, इस पर एक लॉन्ग प्रेस करिएगा। लॉन्ग प्रेस करेंगे तो जैसे आप इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने टॉप पे आपको एक मैसेज दिखेगा, यहाँ पे इस पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्स्ट कॉपी टू क्लिपबोर्ड, ये मतलब कि कॉपी हो चुका है। तो आपको इस पर इसको कहीं पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद इसको आपको एडिट करना है। एडिट कैसे करना है, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे कवरिंग लेटर फॉर फ्रेशर इसको आपको हटा देना है। सब्जेक्ट जो लाइन रहेगी मेल आईडी का, मेल का जो आप मेल करते हैं तब सब्जेक्ट लाइन रहेगी, तो आपको लिखना है regarding vacancy for the post of, जो भी आपकी ब्रांच है, लाइक आपका ट्रेड है, इलेक्ट्रीशियन है, फिटर है, IT का जो भी ट्रेड आपको मेंशन कर देना, आपकी जो भी ब्रांच है उसको यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है। उसके बाद आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे क्या करना है, माई इसके आगे आपको लिखना है डिप्लोमा बी बीटेक, अगर आपने IT के तो वो भी आप लिख सकते हैं। जो भी आपका कॉलेज है उसको आपको यहाँ पे कॉलेज का नाम डाल देना है। Then फिर आपने जब भी किया है, जिस भी ईयर के अंदर आपने पास आउट ईयर है वो आपको यहाँ पे डाल देना है, लाइक 2016, 17, 18, 19, 20, 21 या 22 वो आपको डाल देना है। Then फिर आपको क्या करना है, नीचे नीचे आएंगे थोड़ा सा, आपको यहाँ पे नेम को हटा के आपको अपना नाम लिख देना है। मोबाइल नंबर की जगह आपको यहाँ पे हटा के आपके मोबाइल नंबर लिख देना है। फिर उसके बाद एडिट हो गया, उसके बाद इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद जो मेल आईडी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है उस पर क्लिक करके आपको मेल कर देना है। मेरे सारे भाई बहनों को मेल करना तो आता ही होगा, अगर नहीं आता तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं इस पर एक वीडियो बना दूंगा। या फिर आप यूट्यूब पे बहुत सारे लोगों ने मेल करना बताया कि नॉर्मली मेल कैसे करते हैं, तो आप उनकी वीडियो भी देख सकते हैं। तो मेरे भाई एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी, अप्लाई जरूर कर देना, हंड्रेड परसेंट आपका रिप्लाई आने के चांसेस रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट बॉक्स में अपनी ब्रांच को मेंशन कर देना, आपका पास आउट ईयर कौन सा है उसको बता देना, आप फ्रेशर है कि एक्सपीरियंस है, ये सारी चीज़ें आप मेंशन जरूर कर देना ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपको उसी से रिलेवेंट देखने को मिले। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।